गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, edushala में आपका स्वागत है। हम लोग परीक्षा वाणी की सीरीज का डिस्कशन कर रहे हैं। इसमें चैप्टर टू तक हो चुका है और ये चैप्टर थ्री है। इसका नाम है पादप क्रिया विज्ञान। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नए नए वीडियो मिलता रहे। साथ ही अगर वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक करें, कमेंट करें और साथ ही शेयर भी करें। शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं इस सीरीज को। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, पौधों में अप्रकाशिक अभिक्रिया कहाँ होती है? तो यह स्ट्रोमा में होती है। प्रकाश संश्लेषण के दौरान पैदा होने वाली ऑक्सीजन का स्रोत क्या है? तो यह है एच टू ओ। सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषित क्रियाकलाप कहाँ चलता है? तो यह प्रकाश के लाल व नीले क्षेत्र में होता है। नेक्स्ट है, हमें जीवन देने वाली ऑक्सीजन कहाँ से आती है? तो यह जल से आती है। निम्न में कौन सा प्रक्रम अंधकार के समय पादपों के साथ संबंध होते हैं? तो यह चालन और श्वसन है। प्रकाश संश्लेषण के दौरान हरे पौधे पैदा करते हैं तो यह कार्बनिक द्रव्य पैदा करते हैं। पत्तों में दिखाई देने वाली सिराएं काम करती हैं तो यह चालन का काम करती हैं। पराबैंगनी क्षति से पादपों की रक्षा करने वाले वर्णक कौन सा है? तो यह है पर्णपित्त, जैंथोफिल जिसे कहते हैं, ये है। क्लोरोफिल का घन-, खनिज घटक कौन सा है? तो यह मैग्नीशियम है। पौधे ऊर्जा छोड़ते हैं श्वसन में। कौन सा पदार्थ पौधों के लिए एक सूक्ष्म पोषक होता है? तो यह बोरॉन होता है। प्रकाश संश्लेषण की लगभग उल्टी प्रक्रिया है, तो यह लकड़ी का जलना, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, पत्तियों में स्टार्च की उपस्थिति के परीक्षण के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला अभिकर्मक होता है, तो यह आयोडीन विलयन होता है। वह कौन सा पौधा है जो अपने भोजन के लिए कीटों को पकड़ लेता है? तो यह यूट्रिकुलेरिया है। नेक्स्ट आते हैं, अधिकतम वृद्धि होती है, तो यह तने के शीर्ष पर होती है। प्रकाश ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण निम्नमत होता है, तो यह प्रकाश संश्लेषण के द्वारा होता है। नेक्स्ट है, निम्न में कौन सा पौधों की जड़ों का कार्य नहीं है? ठीक है, तो यह प्रकाश संश्लेषण है क्योंकि यह पत्तियों द्वारा होता है। अधोलिखित में से कौन सा पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को नहीं बढ़ाता है? तो यह प्रकाश संश्लेषण है। नेक्स्ट आते हैं, प्रकाश संश्लेषण में सूर्य के प्रकाश की क्रिया सूर्य की प्रकाश की कौन सी रश्मियों का पर्णहरित द्वारा सर्वाधिक उपयोग किया जाता है? तो यह है नीला। फिर से सुन लीजिए इस क्वेश्चन को। प्रकाश संश्लेषण में सूर्य के प्रकाश की कौन सी रश्मियों का पर्णहरित द्वारा सर्वाधिक उपयोग किया जाता है? तो यह है नीला। नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित गैसों में से कौन प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए आवश्यक है? तो यह कौन है? यह है CO2। ठीक है, नेक्स्ट है प्रकाश संश्लेषण होता है तो यह दिन में अथवा रात्रि में होता है। नेक्स्ट आते हैं पौधे व पेड़ का खाना तैयार करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो यह फोटोसिंथेसिस कहलाती है। निम्न में से परजीवी पौधों की पहचान करना है तो यह है अमरबेल है जो परजीवी पौधा है। नेक्स्ट है, जब किसी वृक्ष की छाल वृक्ष के आधार के पास से गोलाकार चारों तरफ से हटा दी जाती है तो यह वृक्ष धीरे धीरे सूख कर मर जाता है, क्योंकि जड़ें ऊर्जा से वंचित रह जाती हैं, इसलिए। नेक्स्ट देखते हैं, कृत्रिम प्रकाश प्रकाश संश्लेषण का कारण हो सकता है। प्रकाश के निम्नलिखित प्रकारों में से किन का पौधों द्वारा तीव्र अवशोषण होता है? तो यह नीला और लाल का। हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में होता है तो क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड लेना और ऑक्सीजन छोड़ना। प्रकाश संश्लेषण में पौधों द्वारा निम्न में से कौन सी गैस उपयोग की जाती है? तो यह कार्बन डाइऑक्साइड उपयोग की जाती है। प्रकाश संश्लेषण हेतु सर्वाधिक क्रियाशील प्रकाश कौन सा है? तो यह है लाल प्रकाश। अधिक जल का अवशोषण किस विधि द्वारा होता है? तो यह निष्क्रिय अवशोषण के द्वारा होता है। पौधों में द्रुत जल अवशोषण है तो यह निष्क्रिय अवशोषण है। नेक्स्ट आते हैं, रंध्रों के खुलने में सबसे अधिक प्रभावी प्रकाशीय किरणें हैं तो यह है लाल तरंग दैर्ध्य वाली किरणें। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा पादप हार्मोन मुख्यतः फल परिपक्वता के लिए उत्तरदायी होता है? तो यह होता है एथिलीन। कच्चे फल को पकाने के लिए जिस गैस का प्रयोग होता है वह एथिलीन है। हरे फलों को कृत्रिम ढंग से पकाने हेतु प्रयुक्त गैस कौन सा है? तो ये एसिटिलीन है। नेक्स्ट आते हैं, ऑक्सीनोमीटर का प्रयोग किस लिए करते हैं? तो यह वृद्धि दर नापने के लिए करते हैं। रात्रि में पेड़ के नीचे सोना हानिकारक होता है क्योंकि पेड़ कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, निम्न में से कौन से तत्व सूक्ष्म पोषक, सूक्ष्म पोषक कहलाते हैं? ठीक है, तो इसमें कौन सा वो तत्व है जो सूक्ष्म पोषक कहलाते हैं? तो ये है डी, मैग्नीज, जिंक, कॉपर, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, निम्न में से कौन सा तत्व प्रोटीन संश्लेषण में अनिवार्य है? तो यह है नाइट्रोजन। निम्नलिखित में कौन सा तत्व न्यूक्लिक अम्ल, फास्फोलिपिड, एटीपी, एडीपी तथा एनएडीपीएच में समान है? तो यह है फास्फोरस। नेक्स्ट आते हैं, ये मिलान करना है सही कूटों को। चलिए देखते हैं इसको। सिलिकॉन कार्बाइड, तो यह कृत्रिम हीरा होता है। कार्बन तंतु वायुयान में, कार्बन डाइऑक्साइड प्रकाश संश्लेषण में और डाइक्लोरो डाइफ्लोरोमेथेन प्रशीतक में उपयोग होता है। तो सिलिकॉन कार्बाइड का कृत्रिम हीरा में, कार्बन तंतु का वायुयान में और इनका कार्बन डाइऑक्साइड का प्रकाश संश्लेषण में और डाइक्लोरो डाइफ्लोरोमेथेन का प्रशीतक में, ठीक है। इसका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, पौधों द्वारा ली गई विकिरण ऊर्जा निम्न परिणाम देती है, तो यह जल का प्रकाश अपघटन। आवश्यक तत्व से अभिप्राय क्या है? तो ये सभी हैं। वह तत्व जो पौधों के उपापचय में भाग लेता है। तत्व की कमी हो जाने पर पौधे में विकार उत्पन्न हो जाते हैं। उस तत्व की कमी को कोई अन्य तत्व पूरा न कर पाए, तो ये आवश्यक तत्व का अभिप्राय है। नेक्स्ट है, जल क्रांति मृदा में जल का अवशोषण कम हो जाता है। श्वसन और प्रकाश संश्लेषण दोनों क्रियाओं के लिए आवश्यक है। क्या आवश्यक है? तो साइटोक्रोम। प्रकाश संश्लेषण एक ऑक्सीकृत अपचयित क्रिया है। इसमें कौन सा पदार्थ ऑक्सीकृत होता है? तो इसमें एच टू ओ है जो ऑक्सीकृत होता है। निम्न में से कीटभक्षी पौधा कौन सा है? तो कीटभक्षी पौधा जो है वह है, ये दोनों ही हैं, ब्लैडर वर्ट और बटर वर्ट दोनों ही हैं। सी आंसर होगा। पूर्ण मूल परजीवी होते हैं, ये सभी होते हैं, रेफ्लीसिया, इंगुदी, गठवा, ये सभी पूर्ण मूल परजीवी पौधे हैं। नेक्स्ट आते हैं, कोसा में ग्लाइकोलाइसिस की क्रिया कहाँ संपन्न होती है? तो यह कोसा द्रव्य में होती है। वाष्पोत्सर्जन पौधों के लिए लाभकारी है क्योंकि यह जल के पादपों में ऊपर चढ़ने में एक खिंचाव उत्पन्न करता है। नेक्स्ट आते हैं, निम्न में ऑक्सिन है, तो ऑक्सिन ये सभी ऑक्सिन हैं। इंडोल एसिटिक अम्ल वन ए ए और नेफेथलिन एसिटिक अम्ल N A A, two four dichloro phenoxy acetic अम्ल टू फोर डी, ये सभी ऑक्सिन है। नेक्स्ट है, सी ए एम पौधों में प्रारंभिक सी ओ टू ग्राही है, तो यह फास्फोइनोल पाइरुवेट। नेक्स्ट आते हैं, रोगग्रसित पादप में स्वस्थ पादप की तुलना में श्वसन दर कैसी होती है? तो यहाँ श्वसन दर अधिक होता है। हार्मोन्स बीकर से भिन्न होता है क्योंकि हार्मोन्स उपा उपापचयी क्रियाओं में पूर्णतः प्रयुक्त हो जाते हैं। प्रकाश संश्लेषण एक महत्वपूर्ण क्रिया है, तो ये सभी इसके लिए डी आंसर होगा, सभी तथ्य सही हैं क्योंकि यह भौतिक और जैविक जगत को जोड़ता है। यह प्रकाशीय ऊर्जा को कार्बनिक पदार्थों में संचित करता है और इनमें ऑक्सीजन मुक्त होती है। ठीक है, सी फोर चक्र, कार्बन चक्र का आविष्कार किसने किया था? तो यह हैच व स्लैक ने किया था सी फोर चक्र का आविष्कार। निम्न में से कौन कैल्विन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड ग्राही होता है? तो यह आर यू बी पी होता है, सी आंसर है इसका। किस तत्व के कोशाओं में एकत्रित होने से रंध्र खुल जाते हैं? तो यह पोटेशियम के, के है ना, तो यह पोटेशियम के एकत्रित होने से खुल, रंध्र खुल जाते हैं। नेक्स्ट है, बिंदु स्रावण की क्रिया पाई जाती है, तो यह इन सभी में पाई जाती है, गार्डन नेस्टर्सियम, जई में, अरबी में, सभी में पाई जाती है। नेक्स्ट है, जीवाणु में प्रकाश संश्लेषण उच्च पादपों से भिन्न होता है क्योंकि इसमें O2 का निष्कासन नहीं होता है। ठीक है, मांसल पौधों में रात्रि के समय श्वसन गुणांक आर क्यू का मान कितना होता है? तो यह शून्य होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया वाष्पोत्सर्जन से संबंधित नहीं है? ठीक है, तो इसमें है रस स्रावण नहीं है। नेक्स्ट है, समानतः अचार को नमक तथा तेल के संतृप्त घोल में तथा मुरब्बे को शर्करा के सांद्र घोल में संरक्षित रखा जाता है क्योंकि सूक्ष्म जीव जीव द्रव्य कुंचित होकर मर जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, रंध्रीय वाष्पोत्सर्जन रुक जाता है, तो कब रुक जाता है? रात्रि के समय रुक जाता है। नेक्स्ट आते हैं, ऑक्सी तथा अनॉक्सी श्वसन के मध्य समान पथ क्या होता है? तो यह ग्लाइकोलाइसिस होता है। सीमा कारकों का नियम किसने प्रतिपादित करा है? तो यह ब्लैकमैन ने किया है। प्रकाश संश्लेषण में परिपाचन शक्ति है एटीपी तथा N A D P H two. वृद्धि रोधक के रूप में कार्य करते हैं, तो इसमें डी है जो वृद्धि रोधक के रूप में कार्य करते हैं, एबीसी अम्ल और इथाइलिन दोनों ही करते हैं। नेक्स्ट में है, निम्न में कौन सा कथन सत्य है बताना है। ठीक है, तो देखते हैं, इसमें सी सत्य है, अधिक वाष्पोत्सर्जन करने वाले पौधों में जल अवशोषण अधिक होता है, सी। नेक्स्ट आते हैं, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा कार्बन का अधिकांश स्थिरीकरण कहाँ होता है? तो यह महासागरों में होता है। यदि पौधों में प्रकाश संश्लेषण क्रिया रुक जाए तो निम्न में कौन सी गैस विलुप्त हो जाएगी?
तो यह है ऑक्सीजन। क्रेब्स चक्र की क्रिया कहाँ संपन्न होती है? तो यह माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। श्वसन गुणांक का मान एक किसमें होता है? तो यह कार्बोहाइड्रेट में होता है एक। नेक्स्ट आते हैं, पौधों में ग्लूकोज के एक अणु के निर्माण हेतु एटीपी तथा NADPH2 के अणुओं की आवश्यकता होती है। तो एटीपी की जो अणु होती है वो 18 और NADPH2 की 12 होती है। बी आंसर है इसका। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पादप अच्छा प्रकाश संश्लेषी है? तो यह गन्ना है। सूर्य के प्रकाश में पराबैंगनी विकिरणें होती हैं, चार परसेंट होता है। प्रकाश संश्लेषण में संश्लेषण शक्ति है, ये कौन सा है? तो ये सी है, एटीपी तथा NADPH2 है। नेक्स्ट है, निम्न में कौन सा विकार का लक्षण नहीं है? तो यह है, ये रासायनिक क्रियाओं में नष्ट हो जाते हैं, ये लक्षण नहीं है विकर का। नेक्स्ट है, पौधों में वृद्धि प्रभावित होती है किससे? तो इन सभी के द्वारा, जीन्स के द्वारा, वृद्धि हार्मोन्स द्वारा, वातावरणीय कारकों के द्वारा, इन सभी के द्वारा। निम्न में पादप हार्मोन नहीं है, ठीक है, तो कौन नहीं है? फाइटोक्रोम जो है पादप हार्मोन नहीं है, जबकि जिब्रेलिन, आई आई ए ए, अफ्लोरिजिन, ये सभी पादप हार्मोन हैं। पौधों में वृद्धि से क्या तात्पर्य है? तो इसका सभी तात्पर्य है आकार एवं आयतन में चिरस्थायी वर्धन, जीव द्रव्य में वर्धन, शुष्क भार में वृद्धि, सभी हैं इसमें। नेक्स्ट आते हैं, ग्लूकोज के एक अणु के ऑक्सीकरण से प्राप्त होते हैं तो अड़तीस एटीपी प्राप्त होते हैं। अधिकांश विकर एंजाइम सर्वाधिक सक्रिय किस ताप पर होते हैं? तो यह 20 से 35 डिग्री सेल्सियस के बीच होते हैं, सर्वाधिक सक्रिय एंजाइम है ये। राइबोजाइम है, ये क्या है? विकर की भांति कार्य करने वाला आरएनए है। एनएडी में विटामिन होता है, कौन सा होता है? बी फाइव विटामिन होता है। किण्वन क्रिया होती है तो यह कुछ कवक व कुछ जीवाणुओं द्वारा होती है। किण्वन क्रिया फर्मेंटेशन होता है कुछ कवक व कुछ जीवाणुओं के द्वारा। नेक्स्ट आते हैं, ऊर्जा उपापचय में निम्न में किसका योगदान अति आवश्यक है? तो यह है फास्फोरस का। प्रकाशीय ऊर्जा द्वारा एटीपी के निर्माण को कहते हैं, क्या कहते हैं? प्रकाश फॉस्फोरिलीकरण। कौन सा कथन सही है? तो इसमें सभी एंजाइम प्रोटीन होते हैं, ये कथन सही है। तो सभी एंजाइम जो होते हैं प्रोटीन होते हैं। नेक्स्ट आते हैं, क्रेब्स चक्र है, तो यह अपचय व उपचय दोनों ही है क्रेब्स चक्र। नेक्स्ट आते हैं, कोशिकाओं की गति के लिए।
रासायनिक ऊर्जा बदलती है तो यह यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है। तो कोशिकाओं की गति के लिए रासायनिक ऊर्जा किसमें बदल जाती है? यांत्रिक ऊर्जा में। निम्न में कौन सा कथन सत्य है बताना है। तो इसमें जो है सभी पादप हार्मोन्स वृद्धि नियंत्रक पदार्थ हैं, ये सही है, और सभी वृद्धि नियंत्रक पदार्थ पादप हार्मोन्स नहीं है, तो डी इसका आंसर है। नेक्स्ट आते हैं, पायरुविक अम्ल में कार्बन परमाणुओं की संख्या तीन होती है। नेक्स्ट है, कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें डी सही है, उपापचयी क्रियाओं में विकर बार बार काम आते हैं। ठीक है, जीर्णता को विलंबित करता है, कौन विलंबित करता है? साइटोकाइनिन। पुष्पन में शीघ्रता के लिए जल अवशोषित बीजों अथवा नवांकुरों को निम्न ताप उपचार कहलाता है, तो यह क्या कहलाता है? बसंतीकरण कहलाता है। नेक्स्ट है, केसर में पुष्प कम ताप पर बंद हो जाते हैं और अधिक ताप पर खुल जाते हैं। डिक्सन एवं जॉली किससे संबंधित है? तो यह रसारोहण से संबंधित है। प्रकाश अभिक्रिया होती है हरित तलवक के ग्रैना में होती है। कोशिकीय श्वसन क्रिया कहाँ होती है? तो यह माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। नेक्स्ट है, कोशिकीय श्वसन का प्रारंभिक भाग ग्लाइकोलाइसिस कहाँ संपन्न होता है? तो यह कोशिका द्रव में संपन्न होता है। अप्रकाशिक अभिक्रिया होती है हरित तलवक के स्ट्रोमा में होती है। जैविक ऊर्जा का अंतिम स्रोत क्या है? तो यह है सौर ऊर्जा, सौर प्रकाश। ठीक है, अब देखते हैं नीचे, जीवों के निम्नलिखित प्रकारों पर विचार करना है और उपयुक्त जीव प्रकारों में किसकी किनकी कुछ जातियों को जैव पीड़कनाशियों के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो इसमें देखते हैं, ये सभी हैं जीवाणु, कवक, पुष्पीय पादप। डी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पौधों का कौन सा भाग फूल बनने का उद्दीपन ग्रहण करता है? तो यह पर्ण है। ठीक है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और सही कथन इसमें बताना है। तो इसमें देख लेते हैं, सही कथन जो है उसे ही देख लेते हैं। तो फर्स्ट है, जेली रुदन का कारण अम्ल की अधिकता है, ये सही है। और सुसुप्ता अवस्था तोड़ने वाला हार्मोन साइटोकाइनिन होता है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, एक मिनट, निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम ग्लूकोज को इथेनॉल में परिवर्तित करने को प्रेरित करता है? तो यह है जाइमेज। ठीक है, जाइमेज है जो प्रेरित करता है। सूखा सहिष्णुता से संबंधित हार्मोन कौन सा है? तो यह है एब्सिसिक अम्ल। नेक्स्ट है, निम्न में कौन सा एक प्रक्रम प्रकाश संश्लेषण में सम्मिलित है? तो यह है बी, प्राप्त ऊर्जा जो होता है स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तित होती है और संचित हो जाती है। नेक्स्ट आते हैं, पेड़ पौधों में जाइलम मुख्यतः जिम्मेदार है किसके लिए? तो यह जल वहन के लिए जिम्मेदार है। निम्न में कौन सा पादप हार्मोन है? तो यह है साइटोकाइनिन। श्वसन में ऊर्जा उत्पादित होती है किस रूप में? एटीपी के रूप में उत्पादित होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा, कौन प्रोटीन को विकृत नहीं करता है? तो और रक्त किरणें हैं जो विकृत नहीं करती हैं। निम्नलिखित में कौन विटामिन सी का अच्छा स्रोत है, सबसे अच्छा स्रोत है? तो यह है आंवला। ठीक है, तो ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया। तो देखते हैं अब नेक्स्ट चैप्टर देख लेते हैं, और चैप्टर का नाम है आर्थिक वनस्पति विज्ञान। ठीक है, इकोनॉमिक बॉटनी। तो फर्स्ट क्वेश्चन इसमें है सुमेलित करना है, सुमेलित करते हैं चलिए। तो ब्राह्मणी मस्तिष्क का टॉनिक होता है, सदाबहार मधुमेह दूर करने वाला होता है, पुदीना यह वातहर होता है, और तुलसी जो होता है कफ उत्सारक होता है। तो एक तरह पौधा और उपयोग दिया हुआ है, इसका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, लौह का अंश सबसे अधिक कहाँ पाया जाता है? तो यह हरी सब्जियों में पाया जाता है। प्रोटीन एवं वसा दोनों की प्रचुरता होती है, मूंगफली में होती है। निम्न में किस फल में लौह प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो यह है करौंदा, करौंदा में पाया जाता है। गेहूं में रोटी बनाने के गुणों को प्रभावित करने वाला पदार्थ ग्लूटीन है। सर्वाधिक प्रोटीन की मात्रा होती है सोयाबीन में होती है। नेक्स्ट आते हैं, पालक के पत्तों में निम्नलिखित में से किसकी मात्रा सबसे अधिक होती है? तो यह आयरन की मात्रा अधिक होती है। पादपालय एक सुविधा है, नियंत्रित परिस्थितियों में पौधों को उगाने के लिए एक सुविधा है। हरित क्रांति में प्रयुक्त मुख्य पादप कौन सा था? तो यह मैक्सिकन गेहूं था। नेक्स्ट आते हैं, पुदीना के निम्नलिखित भागों में से किस एक में तेल का अधिकतम प्रतिशत होता है? तो यह पत्ती में होता है। केसर मसाला, जिसको सैफरन स्पाइस कहते हैं, बनाने के लिए पौधे का निम्नलिखित में से कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है? तो इसका वतिकाग्र स्टिग्मा को उपयोग में लाते हैं। प्रोटीन की अधिकतम मात्रा पाई जाती है सोयाबीन में पाई जाती है। लाल मिर्च तीखी मिर्च, सॉरी, लाल मिर्च तीखी होती है क्योंकि उसमें उपस्थित होता है, तो यह कैप्सेसिन उपस्थित होता है। लहसुन की अभिलाक्षणिक गंध का क्या कारण है? तो यह है सल्फर यौगिक। ठीक है, लहसुन में सल्फर यौगिक का होना। निम्नलिखित में से कौन लौह का अच्छा स्रोत है? तो यह है पालक। नेक्स्ट आते हैं कैनोला। कैनोला मानव उपभोग के लिए उगाई गई विशिष्ट प्रकार की तिलहन सरसों की किस्मों को निर्दिष्ट करता है। इन किस्मों की विशेषता, मुख्य विशेषता क्या है? तो इसका, इनके तेल में इरुसिक अम्ल की बहुत अल्प मात्रा होती है। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, सुमेलित करना है।
टेस्टोस्टेरोन हार्मोन होता है। कोडिन बेहोशी की ड्रग है। क्रीचुक यह रबड़ का स्रोत पदार्थ है और यूजोनॉल जो है लौंग का सुगंधित तेल होता है। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, हींग प्राप्त होता है फिरोला आस्फोटिडा पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? हींग जो है तो यह जड़ से प्राप्त होता है। ठीक है, अब नेक्स्ट आते हैं, चुकंदर के किस भाग से शक्कर की प्राप्ति की जाती है? तो जड़ से ये प्राप्त किया जाता है। करक्यूमा डोमेस्टिका के किस भाग से हल्दी प्राप्त होती है? तो हल्दी प्रकंद से प्राप्त होती है। आम किस कुल से संबंध रखता है? तो यह एनाकॉर्डिएसी से संबंध रखता है। विलो की लकड़ी प्रयुक्त होती है क्रिकेट के बल्ले बनाने में। लाल चना है, क्या है ये? अरहर। ठीक है, लाल चना जो है अरहर है। नेक्स्ट आते हैं, निम्न में से कौन सा पौधा सर्पगंधा कहलाता है? तो यह कौन सा पौधा है? राओल्फिया है। मक्का के दाने से निकाला जाता है जिएटिन। शक्कर गन्ने के अतिरिक्त किस फसल से प्राप्त होती है? तो यह चुकंदर से प्राप्त होता है। इंडियन रोजवुड का वानस्पतिक नेम क्या है? इसका नाम है डलबर्जिया सिसो, सिसम नाम है इसका। क्यूनिन निम्न में से किसकी छाल से प्राप्त होता है? तो यह सिनकोना की छाल से प्राप्त होता है। रेस्प्रिन निम्न में किसकी जड़ से प्राप्त होता है? तो यह सर्पगंधा से प्राप्त होता है। एट्रोपा बेलाडोना के किस भाग से बेलाडोना औषधि प्राप्त होती है? तो यह पत्तियों तथा जड़ से प्राप्त होता है। गेहूं का दाना फल है। हॉकी स्टिक बनाई जाती है तो यह मोरस एल्बा से बनाई जाती है। कौन सी प्रोटीन दालों में अच्छी मात्रा में पाई जाती है? तो यह लाइसिन और थ्रियोइन, थ्रियोनिन पाई जाती है। चाय में उत्तेजक गुण इसमें उपस्थित किस एल्कोलाइड के कारण होता है? तो यह कैफीन के कारण होता है। खेसारी दाल का लगातार सेवन करने से कौन सा रोग होने की संभावना होती है? तो यह लेथाइरिज्म होने की संभावना होती है। ठीक है, किस खाद्यान्न के अधिक खाने से पेलाग्रा नामक रोग का प्रकोप होता है? तो ज्वार। अलसी किस कुल का पौधा है? तो यह लाइनेसी का पौधा है। किस वनस्पति तेल का उपयोग वाटरप्रूफ कपड़ा तैयार करने में किया जाता है? तो यह कुसुम नेक्स्ट आते हैं, अधोलिखित में से किसका तेल हृदय रोगियों के लिए काफ़ी उपयुक्त होता है? तो यह है सूरजमुखी का तेल, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, सेब, आड़ू, स्ट्रॉबेरी, अखरोट के फल किस वृक्ष, किस जलवायु से संबंधित होते हैं? तो यह शीतोष्ण कटिबंध से संबंधित है। अखरोट में कुल वसा का प्रतिशत कितना होता है? तो इसमें चौंसठ पॉइंट चार परसेंट होता है। फलों में अधिकतर कौन सी शर्करा पाई जाती है? तो फ्रुक्टेज, फ्रुक्टोज पाई जाती है फलों में। सब्जियों में मुख्यतः हमें प्राप्त होता है तो विटामिन्स प्राप्त होता है। कौन सा पादप उत्पाद नहीं है? तो यह है सैकरीन, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, उष्णकटिबंधीय फल हैं, कौन सा है उष्णकटिबंधीय फल? तो यह है पपीता। प्रकाश संश्लेषित समुद्री पादप कितनी गहराई तक पाए जाते हैं? तो यह 20 से 30 मीटर तक पाए जाते हैं। लाल चने से कौन सा एंजाइम मिलता है? तो डाई डाइस्टेस मिलता है। मसालों की सौरभ और सुवास किसके कारण होती है? तो यह एरोमेटिक एमिनो अम्ल के कारण होते हैं। पके हुए अंगूरों में होता है ग्लूकोज होता है। चाय पत्तियों के संसाधन में कौन सी क्रिया आवश्यक नहीं है? तो यह है ग्लानन, ग्लानन आवश्यक नहीं है। वनस्पति संग्रहालय हर्बेरियम जिसको कहते हैं, क्या होता है ये? तो ये पौधों के शुष्क नमूनों का परिरक्षण केंद्र होता है, ठीक है। संघरोध विनिमय का संबंध है तो यह रोगयुक्त जीव के प्रवेशन को रोकने से इसका संबंध है। बीटा ब्लॉकर एक औषधि है, किसे बचाने हेतु किया जाता है इसका उपयोग? तो यह हृदयाघात से बचाने हेतु। विटामिन ई का महत्वपूर्ण स्रोत निम्नलिखित में से कौन है? तो यह है गेहूं अंकुर का तेल, विटामिन ई का। अफीम का मुख्य अव्यय क्या है? तो यह है मॉर्फिन। निम्नलिखित सब्जियों में सर्वाधिक विटामिन सी पाया जाता है तो यह मिर्च में पाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा अल्फा लिनोलेनिक अम्ल का सर्वोत्तम स्रोत है? तो यह है अलसी। येलो वेन मोज़ेक गंभीर बीमारी है तो यह भिंडी की बीमारी है। नेक्स्ट आते हैं, हाल ही में हमारे वैज्ञानिक ने केले के पौधे की एक नई और भिन्न जाति की खोज की है। इसकी लंबाई लगभग 11 मीटर तक है। उसके फल का गुद्दा नारंगी रंग का है। यह भारत के किस भाग के में है? तो यह है अंडमान द्वीप में खोजा गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से प्राकृतिक पदार्थ में लौह विद्यमान होता है तो यह मायोग्लोबिन में विद्यमान होता है। तो आपका ये भी चैप्टर कंप्लीट हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में नए वीडियो के साथ मिलेंगे, ओके। और प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए।